प्रदेश में अवैध हथियारों के दम पर हो रहे अपराधों को रोकने के लिए पुलिस मुख्यालय ने अवैध हथियारों की धरपकड़ कर हथियारों की तस्करी से जुड़े नेटवर्क को तोड़ने के निर्देश दिए हैं। जयपुर पुलिस कमिश्नरेट ने भी अवैध हथियारों के खिलाफ ऑपरेशन अगेंस्ट गन यानी ऑपरेशन आग छेड़ रखा है। ऑपरेशन आग के जरिए पुलिस ने अवैध हथियारों के तस्करी पर नकेल कस दी है। अभियान के तहत अब तक जयपुर पुलिस ने 461 अवैध हथियारों और 1821 जिंदा कारतूसों को जब्त कर 611 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इन अवैध हथियारों को लेकर इन आरोपियों के खिलाफ 380 मामले भी दर्ज किए हैं।
जितने भी अपराध है उसकी मूल विषय वस्तु कहीं ना कहीं हथियारों से जुड़ा होता है। इसकी गंभीरता को देखते हुए कमिश्नरेट स्तर पर एक्शन अगेंस्ट गन यानी ऑपरेशन आग की शुरुआत की गई। अब तक ऑपरेशन आग के अंतर्गत 370 से ज़्यादा मुकदमे दर्ज करके 450 से ज़्यादा हथियार इसमें जब्त किए गए हैं और इन सभी 370 मुकदमों में 580 से ज़्यादा गिरफ्तारियां अब तक हो चुकी है। इसका अच्छा परिणाम फील्ड में देखने में मिल रहा है कि इस प्रकार की वारदातों में तुलनात्मक रूप से काफ़ी कमी आई है।
राजधानी में तेजी से बढ़ रहे प्रॉपर्टी की कीमतें और अवैध शराब के कारोबार के पैर पसारने के साथ ही यहाँ छोटी छोटी बदमाशों की गैंग पनपने लगी है। अवैध हथियारों के चलते खुलेआम फायरिंग की वारदातों ने पुलिस महकमे को हिलाकर रख दिया था। ऐसे में अपराधों की रोकथाम के लिए पुलिस ने ऑपरेशन आग के जरिए अवैध हथियारों और हथियारों की खरीद फरोख्त से जुड़े लोगों पर शिकंजा कस दिया है।
इसमें सभी प्रकार के हथियार हैं, इसमें देसी कट्टा है, इसमें पिस्टल्स है, इसमें जो मैगजीन लोडेड पिस्टल्स है वो भी है, एम्यूनिशन भी इसमें बरामद किया गया है। कुछ इसमें राइफल नुमा बंदूकें हैं जो ब्रीच लोडिंग है और इसके अलावा इसमें कुछ ऐसे भी हथियार हैं जिनकी जो बनावट है वो काफ़ी अच्छी मैकेनाइज्ड है और काफ़ी स्मूथ है।
राजधानी में दिन दहाड़े से हो रही फायरिंग की इन घटनाओं ने जहां इलाके में खौफ पैदा कर दिया है, वहीं पुलिस अधिकारियों की भी नींद उड़ा दी है। ऐसे में अब पुलिस ने बड़े अपराधियों को ट्रेस कर उनकी कुंडली बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन पिछली घटनाओं को देखें तो अवैध हथियारों की रोकथाम और बेलगाम अपराधियों के हौसले पस्त कर पाना।